Hello friends, मैं अजय कुमार आप सबका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel shabar mantro ki shakti में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुट्ठी पीर साधना के बारे में। मुट्ठी पीर साधना क्या होती है, इसे कैसे सिद्ध कर सकते हैं और इससे हमें क्या फ़ायदे होंगे, मैं आपको सब बताने वाला हूं। बस आप हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिए। तो चलिए हम हमारी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हमारी वीडियो के ठीक नीचे एक रेड कलर का बटन होगा, उसे टच कर दीजिए और उसके साथ एक बेल का आइकन होगा, उसे क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो है आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों मुट्ठी पीर एक बहुत ही बड़े पीर माने जाते हैं, इनका स्वभाव बहुत ज़्यादा क्रोधित होता है। आज हम इनकी साधना कैसे कर सकते हैं मैं आपको सब विधि बताने वाला हूँ, बस आप हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों मुट्ठी पीर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हैं। सबसे पहले दोस्तों हम इनकी बात कर लेते हैं विधि की। मुट्ठी पीर साधना के लिए आपको एक लकड़ी का जो चौकी होती है वो लगा लेनी है। अपने घर में कोई भी एक खाली रूम देख लीजिए, उसके अंदर एक लकड़ी की चौकी लगा लीजिए, उसके ऊपर हरे रंग का कपड़ा बिछा लीजिए, उसके अंदर एक थाली रख लीजिए, थाली के अंदर आपको सरसों के तेल का दीपक जलाना है, उसके पास आपको बतासे चढ़ा देने हैं और आपको धूप दीप धूप लगा देनी है या फिर पांच अगरबत्ती भी लगा सकते हैं और आपको गुलाब के सेंट को छिड़क देना है। और उसके बाद दोस्तों आपको अपना आसन लगा लेना है बिल्कुल उसके सामने। और दोस्तों आपको देह रक्षा करनी बहुत ज़रूरी है। देह रक्षा का मंत्र आपको हमारी वीडियो के जो ये है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां से लेकर याद कर सकते हैं। दोस्तों आपको चारों ओर अपने घेरा कर लेना है, रक्षा कवच कर लेना है और उसके बाद आपको साधना करनी है। उससे पहले कुछ बातों का ध्यान रखना है। जब भी आप कोई साधना करो तो पहले गणेश भगवान को याद करना न भूले। गणेश भगवान का स्मरण कर लीजिए और उसके बाद अपने कुल देवी देवता, पितर देवता, नगर खेड़े को स्मरण कर लीजिए। दोस्तों अपने इष्ट देवता को याद कर लीजिए, फिर अपने गुरु मंत्र का जाप कर लीजिए, अपने गुरु को याद कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यह साधना शुरू कर देनी है। दोस्तों आपको इस मंत्र का एक बार एक माला जाप करनी है सुबह, एक माला जाप करनी है आपको शाम को। दोस्तों आप चाहे तो इसके अलावा मतलब कि ज़्यादा भी कर सकते हो। अगर आप ज़्यादा सिद्धि चाहते हो, जल्द सिद्धि चाहते हो तो आप पांच माला भी कर सकते हो, वरना एक माला भी बहुत है। सुबह शाम आपको एक माला करनी है। इस तरह से आपको पूरा एक महीने तक करनी है, इकतीस दिन तक आपको यह साधना करनी है। मैंने आपको विधि बता दी दोस्तों। इसके अलावा एक दूसरी विधि है भी है जो मतलब इसकी असली विधि है, आपको ये बबूल के पेड़ के नीचे करनी होती है। आप चाहे तो इसे जो किकर बोल देते हैं, बबूल बोल देते हैं, उसके वृक्ष के नीचे करनी होती है, पश्चिम की तरफ मुख करके करनी होती है। दोस्तों अगर आप रूम में करते तो भी आपको पश्चिम की तरफ मुख करना है, अगर आप बाहर करते हैं बबूल के वृक्ष के नीचे तो भी आपको पश्चिम की तरफ मुंह करना है। दोस्तों इस तरह से आपको यह साधना करनी है, इसकी विधि मैं बता चुका हूँ। अब बात कर लेते हैं मंत्र की। दोस्तों मंत्र इस तरह से है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिरहीम। साह चक्कर की बावड़ी, गले मोतियन का हार, लंका सो कोट समुंदर सी खाई, जहां फिर मुहम्मदा वीर की दुहाई, कौन वीर आगे चले, सुलेमान वीर चले, दर्शनी वीर चले, नादिरशाह वीर चले, मुट्ठी पीर चले, नहीं चले तो हजरत सुलेमान की दुहाई, शब्द साचा पिण्ड काचा, फुरो मंत्र ईश्वरो वाचा। दोस्तों इस तरह से मंत्र था, मैंने आपको मंत्र बता दिया है, विधि बता दिया है, आपको कैसे करना है मैं सब बता चुका हूं। दोस्तों अगर उसके अलावा आपको कुछ समझ नहीं आता तो हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको social networking site Facebook, Instagram, Twitter उनके लिंक मिल जाएंगे, आप हमसे वहां पर कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों उसके अलावा हमारी एक वेबसाइट भी है, वहां भी आपको ये मंत्र लिखित मिल जाएंगे। हमारी वेबसाइट का नाम है W W dot Mantramol dot com. दोस्तों इसका भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से ले सकते हैं। दोस्तों आज की हमारी वीडियो में इतना था। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।